हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको पॉईजन आईवी ये 1992 की एक ड्रामा थ्रिलर मुवी को एक्स्प्रेन करने वाला हूँ इस मुवी में एक टीनेज लड़की जो बहुत ही अकेली होती है उसके एक फ्रेंड बनती है इस लड़की की फैमिली में उसकी फ्रेंड आने के बाद सब कुछ तबाह होने लग जाता है यह इस मुवी की स्टोरिलाइन है तो चलिए इस मुवी को एक्स्प्लों करना स्टार्ट करते है Movie start होती है और हमें एक जंगल का स्पोट दिखता है जहाँ पर जुला विगरा होता है यहाँ पर सब teenagers hangout करने की लिए आते है यहाँ पर हमारे main character Ivy जुला जुल रहे होती है और भी एक main character यहाँ है जिसका नाब होता है Sylvia Sylvia टाइरी में कुछ लिख रही होती है पर ये IV के बारे में ही होता है IV बहुत ही open-minded है किसी से भी बात कर सकती है बहुत ही dashing है IV के body पर tattoo है तो Sylvia कभी नहीं कर सकती Sylvia को IV की तरह ही बनना है Sylvia को IV की तरह ही करेज चाहिए जब ये सब इस spot पर hangout कर रहे होते हैं तो उन्हें जोर के आवाज आती है रोड तक जब बहुशते हैं तो किसी ने गाड़ी से कुट्टे को उड़ाया होता है और वो चला गया होता है ये सब बहुशते हैं तो कुट्टा तडब रहा है ये Sylvia से देखा नहीं जाता वो सबसे कहती है कि हमें इसे hospital लेकर जाना चाहिए बाकी लटके कहे रहे होते हैं कि पेन में हैं इसे हमें मार डालना चाहिए आवी तब ही एक बड़ा से ड़न डालेती है और कुट्टे को मार डालती है सिल्विया को बहुत ही बुरा लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि सिल्विया प्रिंसिपल के office में है यहाँ पर थोड़े टाइम में आईवी भी आ जाती है सिल्विया आईवी का tattoo देख रही होती है यह जो tattoo है यह ग्रेव पर आईवी का plant आया हुआ है इस तरह के इसे draw किया गया है आईवी देखती है कि सिल्विया उसके tattoo में interested है सिल्विया कहती है कि मुझे आईवी पसं है आईवी बोलती है कि death and life दोनों represent करते हैं इसके बाद सिल्विया आईवी से पुछती है कि तुम यहा क्यों हो चल में आईवी ट्रबल में आ चुकी है क्योंकि scholarship से वो इस school में पढ़ती है उसके grades अब कम आ रहे है तो इसलिए principal ने उससे बुलाया है फिर आईवी सिल्विया से पुछती है कि तुम यहा क्यों हो सिल्विया ने एक न्यूज चलने को कॉल किया था और बोला था कि तुम्हारे यहाँ बॉम रखा हुआ है सब डर गए थे और बहुत inconvenience हुआ था आईवी कहती कि तुमने ऐसा क्यों किया सिल्विया कहती है कि वहां का एंकर मुझे पसंद नहीं आता उसने कहा था कि 18 साल के लेड़ किया गारी नहीं चला सकती क्योंकि वह बहुत ही unstable होती है फिर आईवी पुछती है कि तुमने ये call किया था ये कैसे उन्हें पता चल गया आईवी फिर figure out कर ली थी और कहती है कि वो तो तुम्हारे डैड ही थे सिल्विया थोड़े सा शर्मिंदा हो जाती है क्योंकि अपने डैड को ही उसने threat किया था ये करने के लिए बहुत डेरिंग लगी होगी इसलिए आईवी अब उससे इंप्रेस जब school छूट जाती है तो सिल्विया के फादर उससे लेने के लिए आते है सिल्विया के फादर उससे बहुत इनाराज है वो कहते है तुम्हारी वज़े से 200 लोगों को हमको आफिस से बाहर निकालना पड़ा सिल्विया उन्हें सौरी कहती है पर फादर अब बहुत ज़ादा गुसे में है वो कहते कि अब तुम grounded हो यानि कि सिल्विया अब कभी बाहर नहीं जा सकती इस incidence से सिल्विया के फादर का जॉब भी जा सकता है इसलिए वो और भी नाराज है ये दोनों गाड़ी में ही होते है तब ही आईवी आ जाती है आईवी इनसे lift मांगती है सिल्विया grounded है तो किसी को भी help नहीं कर सकती इसे सिल्विया के फादर उसे मना कर देते है सिल्विया बहुत ही request करती है तो इसके बाद आईवी को lift देने के लिए वो मान जाते है सिल्विया के फादर सिल्विया से पुछती है कि इसका नाम क्या है सिल्विया कहती है कि इसका नाम आईवी है सिल्विया को आईवी का नाम नहीं पता होता तो कहती ही कि Ivy है एक्चॉल में Ivy का नाम Ivy नहीं तो कुछ अलग है पर इस मुवी में उसका नाम हमें बताया नहीं गया है Ivy पूछती है कि प्लीज मुझे फ्रंस सीट पर बैठने तो अगर वो बैक सीट पर बैठती है तो उसे तकलिफ होती है Ivy गाड़ी में बैठकर अपने पेर डैश ब्रोड पर रखती है सिल्विया के फादर इसे नोटिस करते हैं पर इग्नोर कर देते हैं नेक्स डे आई वी और सिल्विया फिर से मिलते है तो सिल्विया पूछती है कि तुमारा एक्चॉल नेम क्या है Ivy कहती है कि मेरा नाम मुझे पसंद नहीं है तुमने मुझे Ivy पुका रहा है तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है मेरी लाइफ मुझे फिर से स्टार्ट और करने का चांस मिलता है नए नाम के साथ इसलिए Ivy को Ivy नाम ही पसंद आता है Ivy फिर Sylvia के गले में एक linkless देखती है यह blue diamond होता है यह देखकर उसे बहुत ही पसंद आता है Sylvia कहती है कि मेरे फादर ने मुझे दिया है Ivy बोलती कि तुम्हारे फादर तुमसे बहुत ही प्यार करते होंगे Sylvia कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो मेरे actual father नहीं है उन्हेंने मुझे adopt किया है इसलिए उन्हें बुरा लग रहा होगा इसलिए उन्हें ने मुझे buy कर कर दिया मेरी mother actual mother है Sylvia कहती ही कि मेरे original father black थे Sylvia के health कर ली होते है तो इसलिए यह कहती है आईवी कहती है कि मेरे father मुझे बहुत ही hate करते है मैं कभी भी उनसे सही से बात नहीं करवाती है मेरे father किस तरह से है इन्हें जानने के लिए उनकी room में में जब गई तो मुझे बहुत सारी magazines मिले यह adult magazines होती है Sylvia पुछती है क्या इसी वज़े से तुम इस तरह के कबड़े पहनती हो आईवी को उसके father से attention मिल सके इसी वज़े से वो इस तरह से रहती है यह दोनों बाते करते करते Sylvia के घर तक आ जाते है यह घर बहुत ही बड़ा होता है आईवी बिलिव नहीं कर पाती Sylvia को उसका house पसंद नहीं आता वो कहती ही कि इतना बड़ा है तो यहां लोगों को में धोन नहीं पाती Sylvia और आईवी के स्कूल में कोई भी friend नहीं है इससे भी बाते नहीं कर सकती पर एक दूसरे से अच्छी बाते कर रही है तो एक दोनों की friend बन जाती है Sylvia और आईवी को अपने घर में invite करती है Sylvia केती है कि मेरी mom से में तुमें नहीं मिला सकती क्योंकि उसकी जो mom है यहां मेशा बिमार रहती है Sylvia को लगता है कि उसकी mom बिमार होने का ढोंग करती है यह घर बहुत ही उचाई पर है जब यह दोनों balcony में आती है तो आईवी कहती है कि अगर मुझे मरना होगा तो मैं इसी height से मरूँगी मैं गिरते वक्त pretend करूँगे कि मैं ऊड़ रही हू Sylvia कहती है कि मैंने भी एक बार suicide करने का try किया था उसने अपनी nurse काट ली थी तभी Sylvia की mother वहाँ जाती है Sylvia की mother ये सुनकर हैरान होती है क्योंकि Sylvia ने कभी ये किया ही नहीं था Sylvia फिर अपनी mother को सुलाने के लिए उसके room में लेकर जाती है mother नाराज है और कहती है कि इस तरह के क्यों तुम बाते कर रही थी अगर तुमें लोगों के सामने pretend करना बढ़ रहा है तो तुमारे real friends है ही नहीं mother को आईवी भी पसंद नहीं आती कहती है किस तरह की लड़की से तुम friendship कर रही हो उसका character सही नहीं है तब ही आईवी वहाँ आ जाती है और Sylvia से कहती है कि मेरी वज़े से trouble हो रहा है मैं अब यहां से जाती हूँ मदर को बुरा लगता है और आईवी से बात करने लग जाती है मदर बुछती है कि तुम रहती कहा हो आईवी कहती है कि मेरी एंड के साथ रहती हूँ आईवी की मदर ड्रगिस थी और इसी वज़े से वो मर गई है उसके फादर भी जेल में आती जाते रहती है इसी वज़े से अपनी एंड के साथ ही हो रहती है उसके एंड उसे पसंद नहीं करती फिर यह उसे वहार रहना पड़ता है यह दोनों बात कर रहते है तब ही सिल्विया के मॉम के ऑक्सिजन मास्क जारा ब्लॉक हो जाता है यह आईवी लेती है और इसे अंड ब्लॉक करती है मदर से सब लोग दूर भागते है क्योंकि वह बिमार है और यह बिमारी उन्हें ना लग जाए पर आईवी इस तरह से नहीं है उक्सिजन मास्क का ब्लॉक निकालने में आईवी नहीं डरती सिल्विया की मदर को अब आईवी अच्छे लगने लग जाती है आईवी डेट से नहीं डरती उसे लगता है कि एनरजी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जाती है पर वो मरने से पहले बहुत सारी चीज़े करना चाती है अनिकि वो गरीब है पर वो गरीब नहीं मनना चाती मनने से पहले एक बड़ा सा हाउस हो उसके पास भी एक गाड़ी हो यह सब वो चाती है अनिकि सिल्विया के पास जो है यही वो पाना चाती है इसके बाद Sylvia हम से कहती है कि Ivy और में बहुत ही अच्छी फ्रेंड्स बन गई और Ivy मेरे साथ ही रहने लग गई Ivy और Sylvia बहुत जगा जाते थे और सब जगा Sylvia ही पे करती थी Sylvia अब Ivy को सब कुछ सच बताती है वो कहती है कि मेरे जो फादर है यह मेरे रियल फादर है और उसने सुसाइड करने की भी कभी कोशिश नहीं की थी Ivy कहती है कि मैं समझ सकती हो तुमने ऐसा क्यों कहा होगा इसके बाद नेक सिन में हम देखते है कि पूल के पास Ivy हैंग आउट कर रही होती है तब इस सिल्विया के फादर वहा जाते है फादर अपने ओफिस के लोगों के लिए पार्टी रखने वाले है क्योंकि उन्हें अपने ओफिस के लोगों को फिर से इंप्रेस करना है वरना इनकी जौब जा सकती है सिल्विया उन्हें इसके लिए हेल्प करने वाले है तो इसी सब्जेक्स से आईवी उनसे बाते करने लग जाती है बाते करते करते आईवी फादर से कहती है कि मेरे शूस वहाँ सिला कर दो फादर से शूस पानी में गिर जाते है आईवी स्मोके का फाइदा उठाती है और कहती है कि 150 डॉलर्स किये थे फादर इस पर कुछी पोलते नहीं और यह पैसे उसे दे देते हैं यह वैसे लेते वक्त भी सिल्विया के फादर को आईवी टीज करती है इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं कि सिल्विया के रूम में जब आईवी होती है तो Sylvia को एक call आता है पर यह IV उठा लेती है जिस दिन Sylvia के फादर की party होने वाली है उसी दिन Sylvia के friend उसे कही लेकर जाना चाते है यही inform करने के लिए उसके friend ने उसे call किया होता है पर यह IV उठाती है और उन्हें कहे देती है कि Sylvia उस दिन free है आईवी को पता होता है कि उस दिन party है पर फिर भी यह जान बुझ कर यह करती है Sylvia के mother और father यह दोनों हमेशा जखरते रहते है एक दिन ऐसा ही होता है तो Sylvia बहुत ही upset होकर वहाँ से चली जाती है आईवी और यह दोनों एक जगा पर बैठते है तो Sylvia के थी कि आज मेरा school जाने का थोड़ा भी मन नहीं है तो आईवी के थी है कि चलो कही अलग जगा पर चलती है यह इसे directly tattoo बलवाने के लिए लेकर आती है Sylvia बहुत ही डर रही होती है क्योंकि tattoo नहीं बनवा सकती है अगर किसी को भी पता चला तो बहुत ही बड़ा बक्रेडा हो जाएगा उसकी मदर उसे पूछ सकती है कि रसोड़े में कौन था मैं थी, तुम थी, मैं थी, तुम थी कौन था आईवी उसे बोल रही होती है कि कुछ भी नहीं होगा, तुमें करवा लो सिल्विया कहती है कि तुमारे लिए तो ठीक है तुम उसी तरह की लड़की हो आईवी को य अजिब लगता है वह गयती है कि तुम बोल क्या रही हो तुमें जैस समझती क्या हो इस बात पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है और सिल्विया वासे जा रही होती है जाते जाते आईवी उसे रोक लेती है वहती है कि पैसे तो दे कर जाओ मेरे पास थोड़े से भी पैसे नहीं है सिल्विया उसे पैसे दे देती है और चली जाती है दो मेरिट में फिर से वापस आ जाती है वो कहती है कि इस पैसों में 100 डॉलर्स की एक नोट है आईवी से ये वापस लना चाती है आईवी उसे दे रही होती है पर ये नोट छोड़ती ही नहीं सिल्विया को भी उनका जगडा हो गया तो ये बहुत ही बुरा लगता है सिल्विया भी हस देती है और बेट जाती है ये दोनों जब बाहर आती है तो उसने भी टैटू करवा लिया है ये दोनों एक जगा पर बेटी हुई है सिल्विया कहती है कि मैं तुम्हारी तरह प्रीटी नहीं हूँ उससे भी प्रीटी बनना है आईवी कहती है कि तुम सिर्फ जरा लेट हो तुम यह आगे चल कर बहुत ही ब्यूटिफुल लगोगी आईवी सिल्विया के बाल सहलाने लग जाती है बहुत पास आजाती है उसे किस करती है आईवी कहती है कियों तुम से प्यार कर रही हो सिल्विया को अजिब लगता है और वहाँ से वो चली जाती है इसके बाद हमें सिल्विया के फादर आफिस में दिखते हैं वो अपने कोवरकर से बात करे होते हैं पर यह बहुत ही परेशान है कोवरकर पुछता है कि तुम आज इतने परेशान क्यों हो सिल्विया की मदर बहुत ही बिमार है तो इन्हें बहुत ही बुरा लग रहा है अगर मदर को कुछ हो गया तो यह जी नहीं पाएंगे इनकी जॉब भी जा सकती है तो इसका भी उन्हें टेंशन है अपनी कोवरकर से पुछते हैं कि जो पार्टी में थ्रोग कर रहा हूं इसस कोई भी फरक नहीं पड़ेगा रात में सिल्विया की मदर खिड़की के पास खड़ी हुई होती है उसे हमेज़ा सुसाइड के थौट्स आते रहते हैं सिल्विया खिड़की से उसे दूर निकालती है और बेड़ पर सुला देती है सिल्विया अपनी मदर से बात करने लग इसमें सुवीट्ट से जो उने नहीं चलते तो चुब चुब कर एक खा brands होते तब यहाँ पर आईवी आ जाती आईवी इनका मजाग लेने लग जाती है आईवी कहती है कि मुझे तुम इस तरह से पसंद हो तो जब डिवी पर होते हो तो एक비 में होते हो जिस तरह से सब लोग होते हैं उस तरह से मैं तब नहीं देख पाती पर जब इस तरह से तुम होते हो तो मुझे तुम अच्छे लगते हो अपनी हुमन साइड तुम और भी दिखाया करो सिल्विया के फादर के हाथ पर चोट लगी होती है यह चोट आईवी देख उसके फ्रेंड उसे प्रेशराइज करते है फादर भी मना कर रहे होते है पर आईवी कहती है कि यह सब कंफिजन मेरी वज़े से हुई है तो सिल्विया की जगा पर वो अब फादर को हेल्प करने वाली है जब पार्टी स्टार्ट हो जाती है तो सिल्विया के मदर का एक ब्य बहुती बीटिफूल लगती है आई-वी को कॉम्पलिमेंट करते है आई-वी ड्रिंक सर्व कर रही होती है सिल्वया के फादर पहले अलकॉलीक थे तो अब वो ड्रिंक नहीं कर सकते है पर फिर भी आई-वी उन्हें ड्रंक दे देती है इस पार्टी में मदर उपर से सब दे वो म्यूजिक चलाती है और डांस करने लग जाती है फादर भी आईवी के पास आते है और उसके साथ डांस करने लग जाते है इन दोनों ने एक दूसरे को हक किया है तो ये सिल्विया की मदर आकर देख लीती है ये हार्ट ब्रोकन हो जाती है अमने रूम में चले जाती है और सिल्विया के फादर भी उसके पास आती है ये बहुत गिल्टी महसुस कर रहे है तोड़ी दर में आईवी भी आती है आईवी कहती है कि मैंने आज तुम्हारा ड्रेस पहना था इसलिए सब मुझे कॉम्पलिमेंट कर रहे थे तुम्हारे हस्बन किचन में आए तो तुम्हें याद करकर ये रो रहे थे मैंने उन्हें सहारा दिया था सिल्विया के मदर को ये सच लगता है आईवी उसी ड्रिंग बना कर देती है और मदर ये ही सो जाती है वहाँ से चले जाते है रात में जब सिल्विया घर पर आती है तो उसका डॉग आईवी के साथ सोया हुआ होता है ये उसे देख कर बहुत ही जेलस महसूस होता है आईवी सिल्विया के डॉग को स्नैक्स देती है इसे वज़े से उसका डॉग हमेशा उसके साथ रहता है नेक्सटे मैं देखता है कि Ivy Sylvia के मदर के कार के पास है वो अंदर बेट जाती है जब Sylvia देखती है तो बहुत iagات जाती है वो कहती है कि मेरे मदर की एक कार है तुम इसमें नहीं बेट सकती वो आईवी को धोके बास बोलती है क्योंकि उसकी मदर की कार में वो बेटी है और सिल्विया का डॉक अब आईवी के साथ ही रहता है आईवी के दिए ऐसा नहीं है तुम्हारा डॉक तो तुम्हारा ही है इन दोनों में और भी जगड़ा हो जाता है और एक दुसरे से वो competition करने लग जाती है ये डॉक को बीच में रखते है और दोनों उसे call करती है डॉक बीचारा confused होता रहता है उसे किस के पास जाना है लास्ट में आईवी डॉक को जो snack खिलाती है वो snack का आवाद्स करती है और डॉक आईवी के पास चला जाता है सिल्विया नाराज होकर वह आसे निकल जाती है नेक्स डे स्कूल से आईवी को लेने के लिए सिल्विया के फादर आते है आईवी उस पर चीड़ी हुई है कल रात आईवी के साथ उन्हेंने कुछ भी नहीं किया इसी वज़े से आईवी अब उन पर चीड़ी हुई है ये गाड़ी में नहीं बैठती और जन्हें लग जाती है सिल्विया के फादर कहती है गाड़ी में बैठो उसे ओफ वोस कर रहे होते है तो आईवी कहती है कि तुम मेरे फादर नहीं हो सिल्विया के फादर कहती है कि हाँ मैं तुम्हारा फादर नहीं हूँ इसके बाद उसके गाड़ी में बैठ जाती है अब फादर कहती है कि जो भी सब हमारे बीच में हुआ था ये नहीं हो सकता आईवी कहती है कि ये तो हो चुका है फादर केती में stop कर सकता हो आईवी कहती है गाड़ी यही पर रोग दो आईवी कह रहे होती है जोसे handle कर सकती है इसके बाद सिल्विया के फादर गाड़ी जंगल में लेकर जाते है और ये दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है जब आईवी रात में घर आती है तो सिल्विया को डोर ओपन करने के लिए कहती है कहती है कि अगर तुमने मुझे एंटर दी तभी मैं घर में आउंगी सिल्विया भी आईवी को माफ कर देती है और इसे घर में आने देती है Next day हम देखती है कि Sylvia की मदर खिड़की पर खड़ी हुई होती है वहाँ पर Ivy आती है Ivy बुछती है कि मुझे पता है कि तुम कभी कभी suicide करने का सोचती हो मदर कहती ही कि हाँ मैं सोचती हूँ ये बोलकर Ivy डारेकली Sylvia की मदर को धक्का दे दीती है ये सुनकर सिल्विया मदर की रूम में आ जाती है पर आईवी वहाँ छुप गई होती है अब मेमोरेल होता है और सिल्विया को लगता है कि उसकी मदर बहुत ही अकेली थी और उसे बहुत ही बुरा लगता है रात में सिल्विया सो नहीं पाती है तो अपनी मदर की रूम में उसे कुछ चीज़े मुझे कहने थी वो मैं नहीं कह पाई आयवी बोलती है तुम प्रिटेंड करो कि मैं ही तुम्हारी मदर हूँ और सब कुछ बोल दो सिल्विया अपनी मदर से बात करी है इसा प्रिटेंड करती है और कहती है कि तुमसे बहुत ही जिलस थी सब लोग तुम्हें बहुत ही प्रिटी मानते थे और मैं उतनी प्रिटी नहीं थी मैं इस घर में बहुत ही ओड थी वो फिर कहती है कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती थी अगली दिन सिल्विया के फादर का जॉब चला जाता है यह अलकोली की है तो यह दारू पीने लग जाते है इसके बाद हम देखते हैं सिल्विया अपनी मदर के कार को वाश कर रही है यहाँ पर आईवी भी आ जाती है वो कहती है कि चलो हम तीनों राइड पर चलते है सिल्विया के मदर की अस्तियों का कलश हुआ है आईवी को सही से ड्राइव करना नहीं आता पर फिर विए ड्राइव कर ही रही होती है जब एक कार में होते हैं तो आईवी एक गाना गुनगुना थी है सिल्विया को एगाना सुनकर सस्पिशन आता है वो आईवी से बुछती है कि एगाना तो मेरी मदर सुनती थी मेरी फादर ने स्पेशल हो उनके लिए बनवाया था ये तुम किसी गुनगुना रही हो सिल्विया की मदर सिर्फ उसके बड़े पर एगाना लगाती है जिस दिन लोग मुझे हमेशा अक्यूजी करते रहते हैं इन दोनों में फाइट होती है और इनकी गाड़ी एक जगा पर टक्रा जाती है इसमें सिल्विया की सर पर चोट आती है और यह वो बेवोश होकर गिर जाती है आईवी को जादा चोट नहीं आती तो सिल्विया को ड्राइवर स सिल्विया को अब लगता है कि उसके मदर की मरने के पीछे आईवी का ही हाथ है रात में वो सो नहीं पाती प्योंकि उसकी मदर उसे दिखती है इसके बाद वो हॉस्पिटल से छुपकर निकल जाती है वो डायरक लिए अपने घर पर आती है घर पर आकर वो देखती है तो पीछे पीछे उसके फादर जाते है सिल्विया को ढूनने पाते है फिर से आईवी के पास आते है आईवी के बाड़ी चेक करते है तो एक्सिडन्ट से उसके बाड़ी पर मार्क होते है और वो समझ जाते है कि आईवी ने जुट कहा था वो आईवी को छोड़ कर फिर से सि चुपी होती है, वो उपर आ जाती है खिटगी के पास आईवी को कहती है कि मरी मदर को तुमने मारा है आईवी कहती है कि वो मरना चाती थी इसलिए मैंने सब किया हम अब सब फैमिली बन सकते है सिल्विया बहुत ही चिड़ी होती है उसे कहती है कि भाड में जाओ और उसे धक्का दे देती है आई वी नीचे गीर कर मर जाती है अब सिल्विया मूवी के लास्ट में कहती है कि वो जैसे भी थी पर मैं उसे प्यार करती थी मैं अभी भी उसे मिस करती हूँ यही पर यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा रहागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा ये बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते हैं तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटक्रिशन आइकान दबाने मत भूलें हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुविए के साथ तब तक के लिए धैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखें